Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं आप लोगों के लिए इजी makeup look लेकर के आई हूँ, जो कि आप डे एंड नाइट दोनों टाइम पे कर सकते हैं। Rakshabandhan का festival आने वाला है, उस टाइम पे ये डे festival है, आप इसे भी उस टाइम पे क्रिएट कर सकते हैं। बहुत ही ईजिली ये मेकअप हो जाता है। और इसके साथ मैं आपको easy five minute eye makeup look भी बताऊंगी। इसमें कोई भी बिल्कुल आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, बहुत ही ईजिली आप इस तरह से आई मेकअप कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं अपना मेकअप जो स्टार्ट करूंगी वो आई मेकअप से स्टार्ट करूंगी। उससे पहले मैंने अपना बेस मेकअप कर लिया है। बेस मेकअप में मैंने अपना सिंपल जो मैंने इससे पहले videos डाले थे मैंने सेम फॉलो किया है। ये makeup look मैंने आज आपके साथ जो शेयर किया है, इसमें मैंने सबसे पहले अपने आई अपने फेस पे टोनर यूज़ किया है। टोनर के बाद मैंने एक सीरम यूज़ किया, ममा अर्थ का स्किन इल्यूमिनेटिंग सीरम है। उसके बाद नेक्स्ट मैंने जो है इसमें Good Vibes की orange gel as a moisturiser use किया। आप जो भी मॉइस्चराइज़र यूज़ करते हैं आप उसे यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने प्राइमर यूज़ किया है जो कि Blue Heaven का है। नेक्स्ट उसके बाद मैंने फाउंडेशन यूज़ किया है, फाउंडेशन मैंने मैबलिन का यूज़ किया। उसके बाद नेक्स्ट मैंने कंसीलर यूज़ किया है। इसके बाद का आई मेकअप मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो चेकआउट करना मत भूलिएगा। सबसे पहले मैंने अपने आईज़ पे pro concealer L A girl का प्रो कंसीलर यूज़ किया है। शेड नंबर है इसका प्योर बेज, और इसे मैंने अपने अंडर आइज़ और अपर एरिया में लगा करके अच्छे से कंसील कर लिया। इसके बाद मैंने हल्का सा इसमें compact लगा करके इसको पूरा इस, इस तरीके का लुक दिया है। अब मैं वेट एंड वाइल्ड का ये Eye shadow palatte use करूँगी। इसमें से मैंने जो है बिल्कुल लाइट जो ऑरेंज शेड होता है, ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ, इसे मैं अपने क्रीज लाइन से ऊपर की ओर लगाऊंगी अच्छे से। कॉर्नर से मैं स्टार्ट करके इनर कॉर्नर तक उसको ले जाऊंगी। आउटर कॉर्नर से स्टार्ट करेंगे और इनर कॉर्नर तक ले जाएंगे। जैसे जैसे मैं आपको इस वीडियो में दिखा रही हूँ आप एग्जैक्टली वैसे ही कर सकते हैं। ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से मैं इस ऑरेंज शेड को ब्रश में लेकर के आउटर कॉर्नर से इनर कॉर्नर तक ले जाऊंगी। आउटर कॉर्नर में मैं थोड़ा सा डैप डैप करके लगाऊंगी, थोड़ा मुझे वहाँ पे डार्क पोर्शन चाहिए, इसलिए मैं थोड़ा वहाँ पे अच्छे से ब्लेंड करके उसे इनर कॉर्नर तक ले जाऊंगी। इस तरीके से आपको अच्छे से करना है तो आपको एक इसका बिल्कुल ऑरेंजिश लुक आपको इसका मिल जाएगा। इसे आप दो से तीन बार अच्छे से ब्लेंड करिए। Blending is very important for eye makeup, तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। दो से तीन बार मैंने इसे लेकर के साइड में आउटर कॉर्नर से इनर कॉर्नर तक यूज़ किया है।
आप देख सकते हैं कि लाइट ऑरेंज कलर का इस तरह से आपको कलर मिलेगा जो कि बहुत ब्यूटीफुल सा लग रहा है। इसे मैंने सिर्फ क्रीज लाइन से अपर की ओर रखा है। सेम मैं अपने बोथ आइज़ में कर लूँगी। सेम ऑरेंज शेड से आउटर कॉर्नर से इनर कॉर्नर की साइड में इसे ले जा कर के अच्छे से ब्लेंड करूँगी इस तरीके से। अब आप देख सकते हैं कि मैंने अपने बोथ आइज़ में बहुत ही ब्यूटीफुली ये ऑरेंज शेड जो है बिल्कुल अच्छे से लग गया है। इसके बाद मैं नेक्स्ट शेड जो लूँगी वो है एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा मजेंटा पिंक कलर। ये मेरे ड्रेस से मैच हो रहा। अगर आप उस, आपके ड्रेस से जो भी कलर मैच हो आप उसे चेंज कर सकते हैं। इसे मैं अपने क्रीज लाइन पे बहुत ही अच्छे से फ्लैट ब्रश से, ये जो एक फ्लैट ब्रश है इसकी हेल्प से मैं इसे इस तरीके से डैप डैप करके अच्छे से क्रीज लाइन पे दो से तीन बार लगाऊंगी जब तक कि मुझे इसका ब्यूटीफुल सा मजेंटा कलर नहीं आता है। अब आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल सा ये कलर आफ्टर ब्लेंडिंग आ गया है। दो बोथ आइज़ में मैंने अपने इसे कर लिया है। अब इसके बाद मैं इसको थोड़ा सा शिमर लुक देने के लिए मैं लाइट पिंक कलर का, बेबी पिंक कलर का ये जो शेड है इसे मैं अपने फ्लैट ब्रश की हेल्प से ओनली क्रीज लाइन पे इसे हल्के हल्के से मैं टैप टैप करूँगी। तो थोड़ा सा ये जो डार्क कलर है ये थोड़ा लाइट सा पिंकिश हो जाएगा, प्लस ये शिमर भी थोड़ा सा है तो थोड़ा सा ग्लोई करेगा आपका आई शेडो। क्योंकि डे लुक है, डे लुक में बहुत ज़्यादा ग्लिटर नहीं अच्छा लगेगा। तो ये एक आपका फेस्टिव लुक, एक पार्टी लुक आपका बहुत ही परफेक्ट लगेगा। इस तरीके से मैं थोड़ा सा लेकर के डैप डैप कर रही हूँ। दो से तीन बार मैंने इस शेड को लिया है, आप देख सकते हैं इसे। सेम मैं अपने बोथ आइज़ में कर लूँगी। बोथ आइज़ में होने के बाद ये इस कुछ इस तरीके का लगेगा जो कि बहुत ही औसम लगता है। बहुत ही ईजिली ये मेकअप आपका हो जाता है, इसमें बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। eye makeup कंप्लीट हो चुका है। eye makeup के बाद अब मैं अपने फेस को compact से अच्छे से पैक कर लूँगी जिससे कि बिल्कुल भी ऑयल वगैरह नहीं आए। इस तरीके से मैं ये compact यूज़ कर रही हूँ। मैबलिन का ये compact है, शेड नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
इसके बाद नेक्स्ट मैंने आईलाइनर यूज़ किया है। अपर आई लाइनर पे मैंने इसे अच्छे से आईलाइनर लगा लिया है। आप जो भी आईलाइनर यूज़ करते हैं आप उसे लगा लीजिए। बोथ आइज़ में मैंने आईलाइनर लगा लिया है। अब मैं लोअर आईलाइनर भी लगाऊंगी। वो मैंने एन वाई बे का the big apple of my eye मैंने यूज़ किया। बहुत अच्छा वाला ब्लैक आईलाइनर है ये। इसे मैं अपने लोअर आईलाइनर पे हल्का हल्का सा लगा लूँगी डाउन की ओर। आपको अगर थोड़ा कम पसंद है तो आप अंदर की ओर लगाइए, अदरवाइज़ मैंने थोड़ा इसको बिग हाईलाइट किया अपने आईज़ को, तो मैं थोड़ा डाउन और थोड़ा अंदर की ओर दोनों साइड लगाऊंगी।
अब आप देख सकते हैं कि मैंने kajal अप्लाई कर लिया है। बहुत ही ब्यूटीफुल सा ये eye makeup लगेगा जब भी आप इसे क्रिएट करेंगे। सेम जो आई शेडो मैंने कलर यूज़ किया था उसे मैं हल्का सा लेकर के अपने लोअर आई लाइन पे भी इसे हल्का सा स्मच करूंगी। इससे आपका बिल्कुल ये ब्यूटीफुल सा कलर आता है, up and down both equal आपका एक लुक में लगता है। स्मच करना ज़रूर है, ज़रूरी है आई शेडो में। जब भी आप ऊपर जो भी कलर लगाए उसे नीचे ज़रूर लगाइए। बिल्कुल फ्लैट ब्रश की हेल्प से इस तरीके से आप हल्का हल्का सा स्मच कर लीजिए। लास्ट में आईज़ में मैं mascara यूज़ कर रही हूँ। लैक्मे आइकॉनिक का ये mascara है। इसे आप अपने अपर आई लैशेस में अप की ओर ऊपर की ओर करते हुए लगाइए तो आपका बहुत ही ईजिली अच्छे से लग जाता है और बहुत इससे आईज़ बिग लगती हैं। डाउन की ओर भी आप ईजिली वैसे ही डाउन की ओर लगाइए तो बहुत अच्छे से लगता है। बहुत ही अच्छा वाला mascara है, डेफिनेटली आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। आज के makeup look में मैंने फॉल्स लैशेस का यूज़ नहीं किया है, इसे बहुत ही मैंने सिंपल एंड एलिगेंट रखा है। तो कैसा लगा आपको ये makeup look, ज़रूर अपने कमेंट मेरे साथ शेयर करिएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।